Hello students, welcome back. अब हम क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश प्रोज का seven chapter the heritage of India के प्रश्नोत्तर जो बोर्ड एग्जाम में पूछे गए हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट है, उनको लिखेंगे, पढ़ेंगे और याद भी करेंगे। और चलिए मैं एक्सप्लेन कर रही हूँ, समझा रही हूँ। What did Raja Ram Mohan Roy advocate? और नेक्स्ट क्वेश्चन ये 2018 में पूछा गया। फिर next question, what did Ram Mohan Roy and Vivekananda advocate, दोनों लोगों के बारे में पूछ दिया गया। तो आ-, उत्तर आप क्या लिखेंगे? Ram Mohan Roy advocated social reform and Vivekananda advocated that social service is the highest service of Mother India. तो राजा राम मोहन राय ने क्या एडवोकेट किया? उन्होंने जो समाज सेवा, समाज में सुधार, उस पर उन्होंने अपनी विचार व्यक्त किए, उन्होंने वकालत की। और विवेकानंद जी ने जो समाज सेवा को ही बहुत ही सच्ची सेवा माना अपनी भारत माता के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका बहुत ही इंपॉर्टेंट, इस वर्ष पेपर में आने के बहुत बहुत चांसेस भी हैं। What do you understand by social service as a religious duty? तो ये social service as a religious ये क्या है, इस टर्म का मतलब क्या है? तो क्या है, the term social service as a religious duty means one should do social service as he does religious work. जितने उत्साह से व्यक्ति अपना धार्मिक कार्य करता है उसी प्रकार से समाज सेवा भी करना चाहिए। और इसके बाद में बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ रहा है जो 2016, 17 और 19 में भी पूछा गया। What does the heritage of India consist of? जो भारत की विरासत है किन चीज़ों से मिलकर बनी है? तो लिखेंगे answer, the heritage of India consist of Hindu culture, its cultural traditions and the holy books such as the Bhagavad Gita, Ramayana, Mahabharata, Upanishad and so on. तो हमारी जो भारतीय संस्कृति है वो किस चीज़ से मिलकर बनी है? इन सभी चीज़ों से, जो हमारी इन हमारी संस्कृति का ये सब किताबें हमारी संस्कृति का प्रतिनिधित्व करती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नोट करें कॉपीज में, what will Hindu culture represent? तो भारतीय कल्चर संस्कृति है क्या, किस चीज़ का प्रतिनिधित्व करती है? या दूसरी तरह से प्रश्न को पूछा जा सकता है, what is unique about Indian culture? हमारी भारतीय जो संस्कृति है इसमें क्या स्पेशलिटी है या इसकी क्या इसमें अनुपम चीज़ है? यूनिक मतलब अनुपम। इंडियन कल्चर इज यूनिक, जो हमारी भारतीय कल्चर है यूनिक है अर्थात मैचलेस है, बिकॉज, uh, इट रिमेन्स अनचेंज्ड, क्योंकि ये हमेशा नहीं बदलती है, मतलब अप-, परिवर्तनशील रहती है। In spite of many changes, म-, बहुत सारे परिवर्तनों के बावजूद भी हमारी जो भारतीय संस्कृति है ज्यों की त्यों बनी रहती है। और नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, what evidence does the writer give to prove that Indian culture has change a lot? तो इस प्रश्न के माध्यम से पूछना चाहते हैं, अ, लेखक कि क्या चेंजेस जो हो चुके हैं हमारी सभ्यता में। तो जो हमारे के अकॉर्डिंग टू ए एल वसम, जो इस पाठ के लेखक हैं, प्रैक्टिसेस लाइक सती प्रथा, बाल विवाह, human and animal sacrifice and untouchability are no longer in practice now. तो क्या है, ये अब हमारी प्रैक्टिस में नहीं रह गई हैं। जैसे पहले सती प्रथा चलती थी, बाल विवाह हो जाया करता था, लेकिन ये जो पुरानी कस्टम्स हैं, रीति रिवाज और जो कुप्रथाएं थीं, ये अब हमारे टच टच अनटचेबिलिटी अर्थात छुआछूत, ये सब चीज़ें अब हमारे यहाँ सभ्यता से डिस-, बिल्कुल डिसमिस हो गई हैं, अदृश्य हो गई हैं। और फिर 2011 में ये प्रश्न पूछा गया, what is the future of Indian culture according to the writer. तो इस पाठ के माध्यम से जो राइटर हैं ए एल बसम जी, उनका व्यू जानना चाहते हैं। तो according to the writer the cultural traditions of India will continue in spite of changes in the whole face of India. Bharat के स्वरूप में कितना भी परिवर्तन क्यों ना हो जाए, लेकिन जो ट्रेडिशंस हैं हमेशा ज्यों के त्यों बनी रहेंगी, कंटिन्यू अर्थात हमेशा सेम टू सेम अपना कार्य करती रहेंगी। और last important question, how will Hindu civilization retain its continuity. किस प्रकार से अपनी निरंतरता, कॉन्टिन्यूटी, निरंतरता को हमारी भारतीय सभ्यता बना के रखे है। What do Bhagavad Gita and Upanishad do according to L Basam. तो ये क्वेश्चन जो है सेम टू सेम ही है, क्योंकि 2009 में पूछा गया कैसे सिविलाइजेशन बनी, सिविलाइजेशन तब, तब बनी रहेगी जब भगवत गीता और उपनिषद और, और भी जो हमारे रामायण महाभारत ये वर्क्स हैं अपना कार्य करते रहेंगे। तो उत्तर लिखेंगे बहुत ही शॉर्ट में, according to L Basam Bhagavad Gita will keep on inspiring the man of action. जो क्या कहते हैं, कर्मण्येवाधिकारस्ते मा फलेषु कदाचन, हमारी जो भगवत गीता कहती है अर्थात व्यक्ति अपना कार्य करता रहेगा। And Upanishad the man of thought, और जो उपनिषद हमें सिखाते हैं क्या विचारशील बनाना, तो ये भी कंटिन्यू रखेंगे। डियर चिल्ड्रन, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और नेक्स्ट वीडियो में आपको कैसे एक्सप्लेनेशन करना है, सीखना है, वो मैं सिखाऊंगी। Okay, good bye.